I want to thank StudyIQ.
I would like to thank StudyIQ team.
Big round of applause to the team, management and staff of StudyIQ.
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों लगभग डेढ़ महीने के बाद फाइनली Israel और Hamas के बीच में एक डील हुआ है। ये आप देख सकते हो Israel के अंदर आपको पता है कि जिस तरीके से सेवेंथ ऑफ अक्टूबर को बॉम्बिंग की गई थी, रॉकेट्स फायर किए गए थे, इसको देखते हुए Israel ने यहां पर लगातार गाजा पट्टी पर अटैक किया और एक तरह से आप कह सकते हैं कि एटलीस्ट जो आधा हिस्सा है गाजा का, ये जो नदर्न पार्ट है, उसको पूरी तरह से खत्म कर दिया है। Israel का कहना है कि हम जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर है Hamas के उसको पूरी तरह से खत्म करना चाहते हैं ताकि फ्यूचर में इस तरह की गलती Hamas ना करे। लेकिन यहां पर आप देख सकते हो पिछले एक दो दिन से लगातार खबर आ रही थी कि नेतन्याहू और Hamas के जो लीडर हैं वो डील की तरफ इशारा कर रहे हैं, लेकिन एग्जैक्टली पता नहीं चल पा रहा था। इनफैक्ट मैं भी कल देर रात तक जगा हुआ था और देख रहा था कि क्या कोई डील हो पाती है, क्योंकि क्या है कि जो Hamas है, Hamas की तरफ से जो डील है वो फाइनलाइज कर दी गई थी। यहां पर जो Israel की सरकार है, Israel की जो कैबिनेट है, उनको ये डील एक्सेप्ट करना था। लेकिन आज सुबह सुबह मैंने देखा कि यहां पर Israel ने ये जो ब्रेक थ्रू होस्टेज डील है इसको अप्रूव कर दिया है। तो इसके अंदर क्या-क्या चीजें हैं, क्या होगा आगे, वो सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, आप में से जो भी लोग UPSC की तैयारी करते हैं तो इसका बैच तो हमारे पास है ही है, लेकिन यहां पर आप सभी के लिए एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है। देखिए जरूरी नहीं है कि यहां पर UPSC में आप सभी का वो हो जाता है सिलेक्शन, इसकी वजह से यहां पर एक कुछ अपॉर्चुनिटीज आती हैं। जैसे इंटेलिजेंस ब्यूरो का नोटिफिकेशन आया है, तीन चार साल में एक बार आता है, और नौ सौ से भी ज्यादा, लगभग एक हजार के आसपास यहां पर वैकेंसीज निकाली गई हैं। तो एक बड़ा अपॉर्चुनिटी है और इसीलिए ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ नवंबर से हमारा जो बैच है, जो कि हर रोज दोपहर दो बजे यहां पर लाइव क्लासेस होंगी, वो आप ले सकते हैं by using the code ANKITLIVE हमारे वेबसाइट ऐप पर जाकर, या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए लगभग एक डेढ़ महीना हो चुका है यहां पर Israel Hamas वॉर को, और इसी को देखते हुए यहां पर जो पैलेस्टीनियन ग्रुप के चीफ हैं इस्माइल हनेया, उनकी तरफ से बोला गया कि दोनों जो, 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 जो ग्रुप्स हैं, that is Israel and Hamas, हो सकता है कि बहुत जल्द दोनों के बीच में यहां पर ट्रूस हो जाए। यहां पर इनफैक्ट आप देख ही सकते हो कि जो Israel ने अब अटैक किया है गाजा के ऊपर, उसकी वजह से ऑलरेडी तेरह हजार से ज्यादा मौतें हो चुकी हैं। और वहीं जो, जो Hamas ने अटैक किया था सेवेंथ ऑफ अक्टूबर को, इसकी वजह से Israel में भी डेढ़ हजार के आसपास मृत्यु हुई थी। और टोटल आप कह सकते हैं कि पंद्रह हजार से ज्यादा मौतें इस पूरे युद्ध के दौरान हो चुकी हैं। तो ये जो डील हुआ है दोस्तों, आप समझिए कि ये, ये पूरे युद्ध के बाद पहला ऐसा मौका आया है जब यहाँ पर कुछ एक पॉज होगा, मतलब कुछ दिन के लिए पॉज होगा, यहाँ पर जो युद्ध है उसको रोका जाएगा। वो मैं आपको बताऊंगा कि एग्जैक्टली है क्या। लेकिन आप देख सकते हो कि यहाँ पर ट्यूसडे को भी इस्माइल हनिया, जो कि कतर बेस्ड पॉलिटिकल लीडर हैं Hamas के, उनकी तरफ से बोला गया that the group was close to reaching a truce agreement. और इनफैक्ट नेतन्याहू का भी कुछ देर के बाद ये बयान आया कि good news about the hostages soon, क्योंकि आपको पता ही है कि Hamas ने यहां पर कई सारे होस्टेजेस बना रखे हैं, जो Israel के लोग हैं उनको एक तरह से बंदी बना रखा है। एग्जैक्टली मैं आपको बताऊं तो 239 होस्टेजेस इस समय Hamas के पास है एक तरह से। तो अब क्वेश्चन यह है कि ये सारी डील किस चीज के बारे में है, मतलब डील का मतलब क्या होगा। देखो डील का सिंपल अर्थ है कि यहां पर एक तो पॉज होगा, मतलब कि मैं ये नहीं कह रहा हूं कि पूरा का पूरा युद्ध खत्म हो जाएगा, लेकिन हाँ जैसे होता है ना कि मान लो युद्ध चल रहा है, उसमें बोल दिया गया दो दिन तक यहां पर कोई भी बॉम्बिंग नहीं होगी, कोई भी रॉकेट फायर नहीं होगी, तो ये दो दिन तक पूरी शांति होगी, तो उस तरह का पॉज होगा। वो मैं आपको बताता हूं आगे एग्जैक्टली क्या बोला गया है। लेकिन इसके साथ साथ यहां पर जो प्रिजनर्स एक्सचेंज है, क्योंकि आपको समझना है Israel के जेलों में भी बहुत सारे पैलेस्टीनियन जो प्रिजनर्स हैं वो आपको देखने को मिलेंगे, और यहाँ पर जो होस्टेजेस बनाया गया है Hamas के द्वारा, तो यहाँ पर दोनों के बीच में एक्सचेंजेस होगा। कितना होगा क्या होगा वो मैं आपको आगे बताता हूं। लेकिन ये आप देख सकते हो लंबे समय से ये बात चल रही थी कि हो सकता है कि जो Hamas है, जिन्होंने कई सारे होस्टेजेस रख रखे हैं, उसमें से 50 के आसपास वुमेन एंड चिल्ड्रेन उनको शायद रिलीज किया जाएगा in exchange of 150 Palestinian women. मतलब कि Israel के जेलों में जो पैलेस्टीनियन वुमेन बंद हैं उन उनमें से डेढ़ सौ के आसपास उनको रिलीज किया जाएगा। तो ये इसके बारे में चर्चा हो रही थी कि क्या इस तरह का कुछ हो सकता है, और इजरायली जो ऑफिशियल्स हैं उनका ये कहना था कि इस चीज को लेकर डिसएग्रीमेंट हो रहा था कि कितने हॉस्टेजेस एक्सचेंज हो गए, क्या Israel अपनी तरफ से हंड्रेड हंड्रेड जो प्रिजनर्स हैं उनको रिलीज करेगा इन एक्सचेंज ऑफ 40 50 जितने भी आपके हॉस्टेजेस बनाए गए हैं क्या उनको रिलीज होगा। देखो Israel चाहता क्या अल्टीमेटली, देखो Israel का अगर आप सरकार देखोगे तो उन्होंने पब्लिकली काफी हार्ड लाइन लिया है हॉस्टेजेस को लेकर, और बार बार ऑफिशियली यही कहा है कि हम सीज फायर तब तक नहीं करेंगे जब सारे के सारे जो हॉस्टेजेस हैं उनको रिलीज नहीं किया जाता, जब तक Hamas 239 हॉस्टेजेस को रिलीज नहीं कर देता एक साथ, तब तक हम यहां पर कोई भी सीज फायर नहीं करेंगे। लेकिन आपको एक चीज समझना है, ये तो चीजें बाहर के तौर पर कहने वाली होती हैं, जब युद्ध वगैरह चल रहा होता है तो यहाँ पर हर कोई एक्सट्रीम पोजीशन लेता है। तो वैसे नेतन्याहू की सरकार भी एक्सट्रीम पोजीशन ले रही थी कि सभी के सभी 239 हॉस्टेजेस रिलीज होंगे तभी यहां पर हम सीज फायर करेंगे। लेकिन एक्चुअली जब नेगोशिएशंस होता है ना तो ऐसा नहीं होता। यहां पर नेगोशिएशंस में कई ऐसी चीजें होती हैं जो कि बाद में निकल कर आती हैं, और वही यहां पर आपको देखने को मिलेगा।
इनफैक्ट अगर हम बात करें कि Hamas क्या चाहता है, मैं आपको बता दूं, Hamas की तरफ से यह बोला गया कि हम चाहते हैं कि जितने भी लगभग 5200 प्रिजनर्स, पैलेस्टीनियन प्रिजनर्स Israel की जेलों में बंद हैं, उन सभी को रिलीज किया जाए, तब हम यहां पर जो होस्टेजेस हैं उनको छोड़ेंगे, ऐसा Hamas की तरफ से बोला जा रहा था। फिर इसके साथ साथ Hamas ने एक और कंडीशन लगा दिया। Hamas ने यह कहा कि हम सिविलियन होस्टेजेस को तब छोड़ेंगे जब गाजा के अंदर यहां पर जो फ्यूल है उसकी डिलीवरी की जा सके फॉर द हॉस्पिटल्स. अब आपको पता ही है कि गाजा में जिस तरह का वॉर चल रहा है इस समय, और एक तरह से गाजा के अंदर जो फ्यूल वगैरह है उसकी काफी बड़ी कमी आ गई है, ठीक है। अब क्या हो रहा है कि Israel ये कह रहा है कि अगर हम फ्यूल भेजेंगे, फ्यूल अलाउ कर देंगे। अब फ्यूल क्यों चाहिए? क्योंकि हॉस्पिटल्स वगैरह में इलेक्ट्रिसिटी वगैरह के बहुत सारी चीजों की वजह के लिए आवश्यकता होती है। तो Israel का यह कहना है कि अगर फ्यूल गाजा पट्टी में जाएगा तो उसका गलत इस्तेमाल Hamas करेंगे, उसको डाइवर्ट कर देंगे हमारे ऊपर अटैक करने के लिए। तो Israel नहीं चाहता है कि यहाँ पे फ्यूल जो है वो गाजा पट्टी में भेजा जाए। लेकिन यहाँ पर जो Hamas है उन्होंने कंडीशंस लगा दिया कि नहीं, जब तक आप फ्यूल हमें नहीं दोगे तब तक हम यहाँ पर जो होस्टेजेस हैं उनको रिलीज नहीं करेंगे। इसके साथ साथ एक और चीज मैं आपको बताता हूं कि अमेरिका का भी बड़ा रोल आया। देखो, इन सारी चीजों में कतर ने तो सबसे बड़ा रोल प्ले किया है, एक तरह से ब्रोकर का रोल प्ले किया है कि कैसे Israel भी यहां पर कुछ चीजों को लेकर मान जाए और जो Hamas है वो भी इस चीज को लेकर मान जाए। और जो बाइडन ने भी इसी चीज को मंडे को इसके बारे में बताया था और कहा था कि my team is in the region shutting shuttling between capitals, मतलब दो तीन कैपिटल्स के बीच में लगातार यहां पर जा रहे हैं आ रहे हैं ताकि कोई ना कोई डील यहां पर निकल के आए एंड जल्दी से जल्दी जो होस्टेजेस बनाए गए हैं उनको भी घर उनके वापस लाया जाए। International committee of red cross के जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने भी Hamas चीफ के साथ मुलाकात की थी कतर में ताकि ये जो डील है उसको फाइनलाइज कर दिया जाए। तो यहां पर मैं आपको बता दूं, कल देर रात को Israel की जो कैबिनेट है उन्होंने ये डील फाइनल कर दिया। अब ये डील में है क्या वो मैं आपको बता देता हूं। देखो, इस डील में ये बोला गया है कि 50 होस्टेजेस, जो सिविलियन होस्टेजेस हैं Hamas के पास, 50 होस्टेजेस को रिलीज करेगा Hamas. और वो 50 होस्टेजेस कौन होंगे? महिलाएं और बच्चे, जो 18 साल से कम उनके बच्चे हैं वो और महिलाएं, ये 50 होस्टेजेस होंगे in exchange of 150 Palestinian prisoners. मतलब कि इसके बदले में जो Israel है वो अपने प्रिजन में से, जेल में से 150 जो पैलेस्टीनियन प्रिजनर्स हैं उनको रिलीज करेगा। तो ये है बेसिकली, मतलब आप कह सकते हैं वन इज टू थ्री का रेशियो आपको देखने को मिलेगा। हर हो, एक होस्टेजेस के होस्टेज के बदले यहां पर तीन जो पैलेस्टीनियन प्रिजनर्स हैं उनको रिलीज किया जा रहा है। इसके साथ साथ एक और चीज आप देख सकते हो, बोला गया है इस पूरे डील में कि चार दिन का ट्रूस होगा। मतलब Israel लगातार यहां पर जो ग्राउंड और एयर कैंपेन कर रहा है गा, गाजा के अंदर, गाजा में जिस तरह से बॉम्बिंग हो रही है उसको चार दिन के लिए रोक दिया जाएगा, ये आपको समझना है। और ऑब्वियस सी बात है, जब चार दिन बोला जा रहा है मतलब चार दिन के बाद वापस से ये स्टार्ट हो जाएगा। इसके साथ साथ यहां पर डील में यह भी बोला गया है, वो ये है कि हंड्रेड्स ऑफ ट्रक्स जिसके अंदर रिलीफ, मेडिकल सप्लाईज और फ्यूल, ये सारी चीजें गाजा पट्टी में भेजी जाएंगी। तो कहीं ना कहीं जो Hamas चीजों पर अड़ा हुआ था कि हमें फ्यूल चाहिए और बाकी चीजें चाहिए, वो उसने मनवा लिया है। तो गाजा के अंदर यहाँ पर जो फ्यूल और बाकी चीजें हैं कई सारे ट्रकों के माध्यम से वो भेजी जाएंगी। अब क्वेश्चन ये है कि ये जो पूरा डील है वो कब तक इंप्लीमेंट होगा, क्या आज से ही हो जाएगा? देखो अभी इसके बारे में बहुत सारी जानकारी नहीं आई है। यहां पर यह बोला जा रहा है कि जब कतर इसको ऑफिशियली अनाउंस कर देगा, क्योंकि कतर यहां पर मीडिएटर का रोल प्ले कर रहा है, तो जो कतर है एक बार अनाउंस कर दिया, हो सकता है मान लो आज दोपहर में अनाउंस कर दिया, तो उसके आ, उसके 24 घंटे के बाद ये जो डील है वो आपका इंप्लीमेंट हो जाएगा। ठीक है, अगले चार दिन तक वॉर रुक जाएगी और यहाँ पर जो प्रिजनर्स का एक्सचेंज है वो भी किया जाएगा। इसके साथ साथ मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं। इस डील में यह भी कहा गया है, Israel ने यह स्टेटमेंट दिया है कि अगर मान लो चार दिन खत्म हो गए, वॉर रुक गया, ठीक है, अब पांचवें दिन से अगर चाहता है, अगर Hamas चाहता है कि ये वॉर ना चले आगे, तो Hamas यहां पर दस हॉस्टेजेस को रिलीज कर सकता है। मतलब अगर Hamas दस हॉस्टेज रिलीज करेगा तो उसके बदले हम एक दिन एक्स्ट्रा यहां पर वॉर को रोक देंगे। ये यहां पर बोला गया है Israel के द्वारा कि हर दस हॉस्टेजेस के बदले हम एक दिन के लिए वॉर को रोकेंगे। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा यहां पर एग्जैक्टली डील हुई क्या है। लेकिन इसके साथ साथ यहां पर एक और चीज मैं आपको बता दूं, Israel ने इस पूरे डील में यह साफ साफ कहा है कि एक बार यहां पर यह पूरी डील का जो टर्म्स हैं वो पूरा हो जाता है, चार दिन बाद, पांच दिन बाद जब भी, तो यहां पर हम वापस से जो एयर स्ट्राइक और जो जितनी चीजें हैं वो हम वापस से स्टार्ट कर देंगे। और जो डिटेल्स हैं यहाँ पर हॉस्टेजेस कौन होंगे जिनको रिलीज किया जाएगा, क्योंकि जो फैमिलीज हैं आपको समझना है, जो 239 हॉस्टेजेस बनाए गए हैं उनकी फैमिलीज Israel के अंदर काफी लंबे समय से वेट कर रही हैं, इंतजार कर रही हैं कि उनके मेंबर्स यहाँ पर हो सकता है आएंगे, उनको रिलीज किया जाएगा। तो उन फैमिलीज को यहाँ पर जो डिटेल्स वगैरह हैं वो भेजी जाएंगी कि क्या उनके फैमिली का कोई मेंबर शामिल है कि नहीं है। खैर यहाँ पर एक और चीज आपको समझ में आनी चाहिए कि गाजा पट्टी में लगातार जो कंडीशंस है वो बहुत ज्यादा खराब होती जा रही हैं। कंडीशंस खराब होने का मतलब यह है कि आप समझिए 2.3 मिलियन जो पीपल हैं गाजा में, उसमें से टू थर्ड्स, जस्ट इमेजिन दो तिहाई इतने के आसपास, मतलब one fifty, one, one point five million के आसपास आप कह सकते हैं, इस समय वो होमलेस हो चुके हैं। मतलब कि हर दिन वो लगातार साउथ की तरफ जाते हैं, आपको पता है कि वहां से वॉक करके इधर तरफ जा रहे हैं, साउथ में जा रहे हैं, और Israel ने साउथ पर भी काफी सारे अटैक किए थे। तो लगातार मृत्यु तो हो ही रही है, कई लोग होमलेस हो गए हैं। इसके साथ साथ आपको ये भी समझना है ठंड का समय आ गया है, तो दिन में रात में कुछ बारिश भी देखने को मिल रही है, ठंड में लोग बाहर घूम रहे हैं, तो जिसकी वजह से जो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है इस समय गाजा पट्टी में देखने को मिलेगा। फाइनली कंक्लूजन क्या है, देखो इजरायली सरकार बहुत ज्यादा प्रेशर में आ गई थी, नेतन्याहू की सरकार के ऊपर प्रेशर था फैमिली से, ताकि यहाँ पर जो होस्टेजेस हैं उनको जल्द से जल्द रिलीज किया जाए। और कहीं ना कहीं यही बताया जा रहा है कि भले ही नेतन्याहू और उनकी सरकार शायद रेडी नहीं थी इस डील के लिए, लेकिन यहाँ पर लगातार जो प्रेशर डाला जा रहा था इसकी वजह से उनको ये डील माननी पड़ी। तो आपका क्या सोचना है इसको लेकर, एंड let's see आगे क्या ये वॉर, देखो अभी तो वॉर पूरी तरह से रुका नहीं है, आपको समझना है, जस्ट एक छोटी सी डील हुई है, अब देखते हैं क्या ये फर्दर एक्सटेंड होता है कि नहीं, और ये भी डील कब तक इंप्लीमेंट हो पाएगा वो भी देखने वाली बात होगी। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, यहाँ पर एक ज्योग्राफी हिस्ट्री आप कह लीजिए, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन है कि जो कुतुब मीनार में रेड सैंडस्टोन लगाया गया है या फिर फतेहपुर सिकरी या फिर रेड फोर्ट के अंदर जो रेड सैंडस्टोन लगाया गया है, ये कौन से सिस्टम से लाया गया था? It was obtained from which of the following system. ठीक है, आप देश में अलग अलग जगह जैसे धारवाड़ सिस्टम, गोंडवाना सिस्टम, ये सब देखने को मिलेगा, ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ सकते हैं। और जैसा मैंने आपको बताया था, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हो या फिर कोई भी बैच लेना चाहते हैं, इनफैक्ट जो इंटेलिजेंस ब्यूरो वाला मैंने आपको बताया, it's a great opportunity for you guys. तो just use the code ANKITLIVE to get maximum discount and I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।